वहां गेनुआ अपने जादू के जोर से लिलापूर में सहर बसा दिया और जहां फुलिया फुलकुमारी ने समयाना को भस्म किया था वहां फिर से समयाना खड़ा कर दिया और आठो तिरिया को अपने जादू से जिंदा कर दिया लेकिन बिर्जा भार का कोई निशान न मिल गिन्वा अपने जादू का पुरा जोर लगा लिया लेकिन बिजाभार का कहीं पता नहीं चला गिन्वा और आठो सावरी ठक हार कर बैठ गये तब तक सावरी मामी फुल्वंती और लालिव वहां पहुच गई सावरी मामी गिन्वा से सारा हल पुछें लगी पतवान लागत बाते भाईया ब्रीजभार वाहो भाईया ब्रीजभार के हो होरम हो इहे हवलिया बाखराब अनुरे की बहुत उपईया कैनी लागत नहीं पतवाहो लागत नहीं पतवाहो होरम हो अब करी कवन उपाए नुरे की अतना सुनी के सावरी बोले ले बचनी आहो बोले ले बचनी आहो होरम हो सुनो गिन्वा कहल हमारे नुरे की जब लागत ही नहीं पता ब्रीजबार के हो पता ब्रीजबार के हो होरम हो तब फुलिया रखले बाच्छी पाए नुरे की इतना सुनी के गनुआ कहे लाबचनी आहो कहे लाबचनी आहो होरम हो सुनो मामी कहल हमारे नुरे की लिलापूर में रचले बानी जदू के बजरी आहो जदू के बजरी आहो हो होरम हो चलो लागी उहाँए से पता या नुरे की हम लोग जितने भी हैं सब लोग अलग-अलग हो जाएं और घूम घूम कर पता लगाने की कोशिस करें अगर पता नहीं लगता है तब कोई दूसरा उपाय किया जाएगा अतना सुनी के सावरी सब ही के संग वाहो सब ही के संग वाहो होरम हो लेके चली गेनुआ के साथ अनुरे की लिलापुर सहरिया भीतर गईले लेके संग वाहो गईले लेके संग वाहो होरम हो जहां रहे जादू के बजार अनुरे की छिट पूट हो कर रामा पत वालगावे लेहो पत वालगावे लेहो होरम हो लिलापुर के आवे लोग देखन रेकी लिलापुर सहर वाहो में भारी भाईले सोर वाहो भारी भाईले सोर वाहो होरम हो आईलपाए गोशाओ दागर रेकी वहाँ गेनुआ ने भी अपना बजार लगा लिया बजार में फुलिया फुलकुमारी का बाप जिसका नाम बंगाली था वो भी आया और गेनुआ से बजार के लिए कोडी यानि पैसा मांगने लगा तब सावरी मुस्कुराते हुए बोली कोडी तो आपको नहीं दूंगी मह बंगाली आहो होरम हो कर खुशी आया पारे नुरे की जब चली गई ले बंगाली अपना घर वाहो आपन घर वाहो होरम हो तब सावरी गेनुआ से कहलरे की